नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Gyan the knowledge में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। औरत के अगर ये सात अंग बड़े हैं तो वो है बहुत भाग्यशाली। दोस्तों, भारतीय संस्कृति में महिलाओं को पूज्य माना गया है, उन्हें सबसे उच्च सम्मान प्राप्त है। यही वजह है कि हमारे यहाँ कन्याओं के पूजन की परंपरा है। वैदिक व्यवस्था में तो धन का विभाग लक्ष्मी जी, विद्या का विभाग माता सरस्वती और शक्ति का विभाग माता महाकाली को दिया गया है। ये तो रही वेदों की बात। अब हम गरुड़ पुराण, पुराण और samudrashastra की बात करें तो इनमें महिलाओं और गृहिणियों के अंगों के बारे में विस्तृत रूप से प्रकाश डाला गया है। हर महिला की अपनी एक खासियत होती है, उसका कौन सा लक्षण किस पुरुष के लिए बेहतर या भाग्य बदलने वाला होगा, इस सवाल के जवाब भी samudrashastra में है। इसमें महिलाओं के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक की स्थिति और उसका फल बताया गया है। इसमें महिलाओं के बड़े अंगों का भी अलग-अलग फल बताया गया है। शायद यही वजह है कि जब हमारे घर के बुजुर्ग विवाह के लिए लड़की देखने जाते हैं तो वे शारीरिक सुंदरता की बजाय बालिका के शारीरिक अंगों और लक्षणों पर अधिक गौर करते हैं। आइए आपको भी बताते हैं कि महिलाओं के कौन से बड़े अंग पति और परिवार के भाग्य को बदलने वाले और शुभकारक होते हैं। ये सात तरह के अंग होते हैं। पहले हैं लंबे और बड़े बाल। दोस्तों, शास्त्रों में वर्णित है कि लंबे बालों वाली महिलाएं पद्मिनी होती हैं, अर्थात उच्च कोटि की होती हैं। लंबे और रेशमी बाल शुभता और सौंदर्य का प्रतीक हैं। भगवती देवी का कोई भी चित्र या प्रतिमा देखेंगे तो पाएंगे कि उनके बाल लंबे होते हैं। लंबे बालों वाली महिलाएं पति के लिए भाग्यशाली साबित होती हैं। दूसरा है लंबी गर्दन। सामुद्रिक शास्त्र में लंबी गर्दन वाली महिलाओं को मंगलकारी माना गया है। जिन महिलाओं की गर्दन लंबी होती है वे ऐश्वर्यशालिनी होती हैं। इनके पास संपूर्ण वैभव होता है। इनके रहते पति को कभी पैसों की कमी नहीं होती। तीसरा है ऊंचा वक्षस्थल। सामुद्रिक शास्त्र व भविष्य पुराण में लिखा है कि ऊंचे सुडोल व बड़े वक्षस्थल वाली स्त्रियां सौभाग्यशालिनी होती हैं। इनके सुडोल वक्षस्थल धन, समृद्धि व सौभाग्य के प्रतीक हैं। दोस्तों, प्रतिमाओं में आप देखें, प्राचीन देवी प्रतिमाओं में आप देखें तो शिल्पकारों ने बड़े वक्षस्थलों को ही सौभाग्य के रूप में प्रस्तुत किया है। बड़े स्थल वाली महिलाएं पति के लिए एक तरह से तारणहार होती हैं। इनकी संतान भी अपेक्षाकृत ज़्यादा बेहतर और सफल होती हैं। चौथा है मांसल और पुष्ट जंघाएं। मांसल और पुष्ट जंघाएं भी सौभाग्य प्रतीक हैं। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं की जंघाएं पुष्ट व मांसल होती हैं वे वैभवशाली होती हैं। इनके कारण ही पति को मकान और वाहन आदि का सुख बेहतर ढंग से प्राप्त होता है। पतली व विकृत जंघाओं को शास्त्रों में अच्छा नहीं माना गया है।
बड़ी आंखें। बड़ी आंखें महिलाओं के लिए सौभाग्य का प्रतीक होती हैं। दोस्तों, गरुड़ पुराण में लिखा है कि बड़ी आंखों वाली महिलाएं विदुषी, विवेकशील और बेहद समझदार होती हैं। ये पूरे परिवार के लिए शुभ होती हैं और विपत्ति आने पर अपनी सूझबूझ से पूरे परिवार को संभाल लेती हैं। इनके रहते घर में धन की कमी नहीं होती। छठा है लंबी नाक। सामान्य नाक से कुछ लंबी नाक वाली महिलाएं गंभीर और शांत स्वभाव की होती हैं। ये हर विपत्ति का सामना करने में सक्षम होती हैं। इनके कारण पूरा परिवार सुरक्षित रहता है। इसी सामान्य सिर और सामान्य आकार के कान वाली महिलाएं परिवार के लिए अच्छी मानी जाती हैं। सातवां है पैर और उंगलियां। दोस्तों, samudrashastra में महिलाओं के हाथ और पैरों के आकार को विशेष महत्व दिया गया है। सामान्य आकार के चिकने पैरों वाली महिलाएं एक तरह से लक्ष्मी स्वरूप होती हैं। इनके पैरों की सबसे छोटी उंगली कुछ लंबी और भूमि को स्पर्श करती हुई होती हैं। ये महिलाएं बेहद सौभाग्यशाली और पति के लिए लकी होती हैं। इसी तरह हाथों की मध्यम आकार की उंगलियों और चिकने हाथों वाली महिलाएं भी पति के लिए बेहद लकी साबित होती हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी विशेष जानकारी। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ शेयर करें और हमारे YouTube channel Gyan the knowledge को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।